Hello friends, good morning to all of you. Welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है बिहार दरोगा विशेषांक, और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे समान अध्ययन से संबंधित कुछ विशेष ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और इसके आंसर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है Bihar SI Bihar Daroga 2023 की जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो को आप अंत तक देखें, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। तो पहला प्रश्न है कि मैनियर्स का राजकुमार किसे कहा जाता है? मैनियर्स का राजकुमार, प्रिंस ऑफ मैनियर्स किसे कहा जाता है? ऑप्शन है इब्राहिम लोदी को, ऑप्शन बी बाबर को, ऑप्शन सी अकबर को और ऑप्शन डी मोहम्मद बिन तुगलक को। तो प्रश्न संख्या एक, मैनियर्स का राजकुमार प्रिंस ऑफ मैनियर्स कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक को। प्रश्न संख्या दो है, भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने के बाद देने के लिए किसकी जिम्मेवारी होती है? ऑप्शन से ए ललित कला अकादमी की, ऑप्शन बी संगीत नाटक अकादमी की, option C school national school of drama की और ऑप्शन डी साहित्य अकादमी की। तो प्रश्न संख्या जो दो है, भारत में नाट्य, नृत्य और संगीत के विकास को बढ़ावा देने की जिम्मेवारी होती है ऑप्शन बी संगीत नाटक अकादमी की। प्रश्न संख्या तीन है, प्रश्न है कि पत्थर के ज्वालामुखी के भंडार में कौन सा देश दुनिया का अग्रणी देश है? ऑप्शन से ए नेपाल, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी न्यूजीलैंड और ऑप्शन डी भारत। तो प्रश्न संख्या जो तीन है, पत्थर के ज्वालामुखी के भंडार में कौन सा देश दुनिया का अग्रणी देश है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। प्रश्न संख्या चार है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित आवंटन किसी राज्य की विधानसभाओं के लिए प्रस्तावित हैं। ऑप्शन से ए अनुच्छेद 170, ऑप्शन बी अनुच्छेद 176, ऑप्शन सी अनुच्छेद 178 और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या चार, भारतीय संविधान के लिए निम्नलिखित आवंटन किसी राज्य किसी राज्य की विधानसभाओं के लिए प्रस्तावित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद 70 राज्य की विधानसभाओं के लिए प्रस्तावित है। प्रश्न संख्या पाँच है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन से ए इब्न बतूता ने, ऑप्शन बी अबुल फजल ने, ऑप्शन सी बाबर ने और ऑप्शन डी बदायूनी ने।
तो प्रश्न संख्या तीन, महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था बदायूनी ने। अबुल फजल का जो भाई था जिसका नाम था बदायूनी। प्रश्न संख्या छः है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? ऑप्शन से ए आंध्र प्रदेश की, ऑप्शन बी महाराष्ट्र की, ऑप्शन सी तमिलनाडु की और ऑप्शन डी गुजरात की। तो प्रश्न संख्या छः, भारत में निम्नलिखित में किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी गुजरात की, जिसकी तटरेखा की लंबाई है वो 1600 किलोमीटर है। प्रश्न संख्या सात है कि हमारे देश में वन महोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन से ए दस अगस्त को, ऑप्शन बी एक दिसंबर को, ऑप्शन सी एक जुलाई को और ऑप्शन डी पाँच अक्टूबर को। तो प्रश्न संख्या सात, हमारे देश में वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी एक जुलाई को। और एक जुलाई से सात जुलाई तक वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है हर वर्ष भारत में। प्रश्न संख्या आठ है, यूनाइटेड नेशन शब्द किसने गढ़ा था? मतलब यूनाइटेड नेशन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? ऑप्शन ए रूजवेल्ट ने, ऑप्शन बी स्टालिन ने, ऑप्शन सी चर्चिल ने और ऑप्शन डी लेनिन ने। तो प्रश्न संख्या जो आठ है, यूनाइटेड नेशन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा रूजवेल्ट। रूजवेल्ट जो पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति हैं, इनके द्वारा 1942 ईस्वी में यूनाइटेड नेशन शब्द का प्रयोग सबसे पहली बार किया गया था। प्रश्न संख्या नौ है, प्रश्न है कि अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अजमेर का जो ढाई दिन का झोपड़ा है उसे किसने बनवाया था? ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ऑप्शन बी बलबन ने, ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी ने और ऑप्शन डी मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो प्रश्न संख्या नौ, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा का निर्माण कराया था ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने। प्रश्न संख्या दस है, क्षेत्रमापी प्लेनीमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? ऑप्शन से ए क्षेत्र की ऊंचाई, ऑप्शन बी दिशा, ऑप्शन सी सड़क की दूरी और ऑप्शन सी ऑप्शन डी क्षेत्रफल।
तो जो प्रश्न संख्या दस है, क्षेत्र मापी प्लेनिमीटर का प्रयोग किसके पालन के लिए, मापन के लिए किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, समतल क्षेत्र की क्षेत्रफल को मापने के लिए क्षेत्रमापी या प्लेनिमीटर का उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था बिहार दरोगा Bihar SI के लिए इम्पोर्टेंट कुछ महत्वपूर्ण वीवीआई सामान्य अध्ययन के क्वेश्चन और उसके आंसर पर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आगामी Bihar SI बिहार दरोगा की जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए। तो इस वीडियो को आप देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching.